हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम STAAD Pro में स्टैड फाउंडेशन की वीडियो आ, में वीडियो बनाएंगे। और ये वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ इंग्लिश में और अब ये हिंदी में वीडियो बनाएंगे। तो इस वीडियो में हमें करना क्या है, हमें एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की मॉडलिंग करनी है, उसमें लोड लगाने, एनालाइज करना है, फिर उसके बाद उसके फाउंडेशन डिज़ाइन करनी है। तो स्टार्ट करते हैं। न्यू प्रोजेक्ट, फाउंडेशन या फुटिंग डाल देते हैं, metre, kilo newton, add beam finish. सबसे पहले क्या करना है, हमें एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनानी है। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाने के लिए हमें पता होना चाहिए प्लान। तो हमने प्लान एज्यूम कर लिया है, एक स्क्वायर प्लान है जिसमें चार स्पैन है हमारे पाँच पाँच मीटर के, और सभी कॉर्नर पर और इंटरसेक्शन पर कॉलम है हमारे। ठीक है, कॉलम का साइज भी हम एज्यूम कर लेंगे, बीम का साइज भी एज्यूम कर लेंगे, लोड भी एज्यूम कर लेंगे, और एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग सिक्स फ्लोर की बिल्डिंग जिसके हर फ्लोर का हाइट होगी थ्री मीटर। तो स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह मैं सबसे पहले एक जॉइंट बनाता हूँ और ग्रिड को क्लोज कर देता हूँ यहाँ से। उसके बाद नोट कर्सर से मैं उस ग्रिड को सिलेक्ट करता हूँ, ट्रांसलेट टूल पे जाता हूँ, थोड़ी फास्ट बना रहा हूँ जिससे बोर ना हो आप। एक्स डायरेक्शन में टू स्टेप्स लेता हूँ मैं फाइव मीटर के, तो इस तरह से एक बीम बन जाता है। एस्केप बटन कीबोर्ड का प्रेस करते हैं, कंट्रोल ए प्रेस करते हैं तो स्ट्रक्चर सेलेक्ट हो जाता है। और फिर जेड डायरेक्शन में two step same link, okay, ये प्लान बन गया है हमारा। आइसोमेट्रिक व्यू है हमारा, कंट्रोल ए से सेलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल जेड वाई सेलेक्ट करेंगे, नंबर ऑफ फ्लोर मैंने बोला था सिक्स और spacing three metre, link, okay. Base के बीम डिलीट कर देंगे। ठीक है, बेस के बीम डिलीट होने के बाद हमारी मॉडलिंग हो चुकी है। इसके बाद हम इसमें लगाएंगे सपोर्ट। फिक्स सपोर्ट होती है बिल्डिंग में, तो हमने फिक्स सपोर्ट एक क्रिएट करी, फिक्स सपोर्ट पे क्लिक किया, फ्रंट व्यू पे गए, सिलेक्ट किया, ड्रैग करके असाइन कर दिया, सभी जगह सपोर्ट लग चुकी है। अब नेक्स्ट है प्रॉपर्टी, सपोर्ट के ऊपर ये प्रॉपर्टी है, यहाँ पे डिफाइन, सबसे पहले रेक्टेंगल करेंगे कॉलम point six by point six और कंक्रीट ऐड, फिर हम डेप्थ ले रहे हैं बीम की 500 और विड्थ 300 एंड ऐड। जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि ये सेम वीडियो मैं इंग्लिश में अपलोड कर चुका हूँ, ये हिंदी वर्जन है। और एक चीज़ आपसे रिक्वेस्ट थी कि प्लीज़ अगर थोड़ा भी आपको हेल्प मिले इस चैनल से तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि लाइक करने से और सब्सक्राइब करने से ही मुझे अर्निंग होती है और अर्निंग से ही मोटिवेट होकर मैं फिर वीडियो बनाता हूँ।
तो ये प्रॉपर्टी है कॉलम की। तो कॉलम हमारे किस डायरेक्शन में है, वर्टिकल डायरेक्शन वाई पैरेलल के, और ये किसमें है हमारे एक्स और जेड पैरेलल के, ठीक है। तो मैंने क्या किया, सेलेक्ट पे गया मैं, beam parallel to Y, column select हो चुके हैं, प्रॉपर्टी असाइन कर देनी चाहिए। अब बीम पे क्लिक किया, सेलेक्ट पे गया, beam parallel to X, select beam parallel to Z, और मैंने फिर इसको असाइन कर दिया। यहाँ पे रेंडर व्यू में हम देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लोड, लोड एज्यूम कर लेते हैं, एक दो लोड बनाते हैं हम डेड और एक लोड बनाते हैं हम लाइव। क्लोज। डेड पे क्लिक करके ऐड करते हैं हम सेल्फ वेट, और लाइव पे क्लिक करके एक फ्लोर लोड ऐड कर लेते हैं। माइनस मीन्स डाउनवर्ड, 5, 0 से 18, ऐड क्लोज। सेल्फ वेट को असाइन टू व्यू करेंगे, ये फ्लोर लोड को असाइन करने की जरूरत नहीं होती, बस एक लोड कॉम्बिनेशन और बना लेते हैं, ऐड। यहाँ पे डिफाइन पे क्लिक करना है, लोड कॉम्बिनेशन क्या होगा, 1.5 dead load plus live load, दोनों लोड को इधर ले आएंगे और ऐड यहाँ पे फैक्टर डालेंगे 1.5, 1.5, ऐड क्लोज। यहाँ पे एनालाइज एंड प्रिंट पे एक बार ऑल करते हैं। क्यों करते हैं, वीडियो बना चुका हूँ, आप इसकी वीडियो सीरीज़ देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। एनालाइज कर देंगे। एनालाइज से होगा क्या, एनालाइज का मतलब होता है जो लोड हमने अप्लाई किया उसकी वजह से स्ट्रक्चर का क्या रिस्पॉन्स होगा, यहाँ पे क्या क्या रिएक्शन होगी और क्या क्या बेंडिंग मोमेंट होगा हर सपोर्ट पे, क्योंकि वही तो चाहिए हमें फाउंडेशन डिज़ाइन करने के लिए। अब हमारे पास कितने कॉलम है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 फाउंडेशन डिज़ाइन करनी है। ये आइकन देख रहे हो आप स्टैट फाउंडेशन का, इस पर क्लिक करना है। ये पूछ रहा है कौन से लोड के लिए डिज़ाइन करनी है, तो हमें कॉम्बिनेशन के लिए करनी है। इसको इंक्लूड किया, स्टैट फाउंडेशन पर क्लिक किया। अब ये स्टैट फाउंडेशन ओपन हो रहा है, V eight I version select series 4 ये खुल गया है। थोड़ा सा माउस स्क्रॉल से आप जूम करके देख सकते हैं, 6 सपोर्ट दिखाई दे रहे हैं, उस पर येलो कलर से रिएक्शन दिखाई दे रहे हैं। हमें करना क्या है, हमें कुछ नहीं, क्रिएट जॉब पे करना है, क्रिएट जॉब, और यहाँ पे डालना है आइसोलेटेड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इंडियन, और यहाँ पे लोड को नीचे ले आना है। क्रिएट जॉब करने के बाद यहाँ पे एक नया ऑप्शन दिखाई देगा जो अभी नहीं है।
क्रिएट जॉब, देखिए ये ऑप्शन आ गया। इसको खोलेंगे तो पैरामीटर्स है कंक्रीट का, क्लियर कवर कितना होना चाहिए, डेंसिटी कितनी होनी चाहिए, सॉइल कवर कितना होना चाहिए, फुटिंग का साइज़ मिनिमम मैक्सिमम कितना लेना चाहते हो। आप कहेंगे साइज़ हम लेंगे तो ये डिज़ाइन क्या करेगा, हम मिनिमम मैक्सिमम जैसे मैंने दे दिया वन मीटर टू टेन मीटर, तो ये इसी के बीच में डिज़ाइन करेगा, इससे सेफ रहे, ठीक है। और उसके बाद डिज़ाइन येस किया, देखिए यहाँ पे डिज़ाइन हो चुका है इंडिविजुअल हर फैकल्टी और सॉरी हर फुटिंग का आपका मैनुअली डिज़ाइन। अब ड्राइंग देख लेते हैं। ड्राइंग में देखिए ये यहाँ पे फुटिंग हो चुकी है, ये आपका है कॉलम और ये है फाउंडेशन। इनके साइज़ आप यहाँ देख सकते हैं शेड्यूल में, column foundation number, column number, footing size. और अगर ईच डिटेलिंग चाहते हो आप ईच फाउंडेशन के तो यहाँ से देख सकते हैं, ये रिइंफोर्समेंट डिटेलिंग, और यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं फाउंडेशन का। ये है प्लान, ये कॉलम है, ये फुटिंग का साइज़ है, ये रिइंफोर्समेंट है और ये आपकी डिटेलिंग है। आप इस ड्राइंग को AutoCAD ड्राइंग में भी यहाँ से सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ हम करते हैं, इसको क्लोज़ करते हैं और हम क्या करते हैं, यहाँ पे मॉडलिंग में जाके, जनरल में जाके, लोड में जाके थोड़ा सा लोड बढ़ा देते हैं, लाइव लोड। ये है फाइव, इसको कर देते हैं fifty, change, close, close, analyse कर देते हैं। और अब दोबारा स्टेप फाउंडेशन में जाके सेम स्टेप हम फॉलो करते हैं। लोड बढ़ाने से क्या होगा, फाउंडेशन का साइज़ बढ़ जाएगा, देखते हैं। हमने नोट तो किया नहीं है कितना साइज़ था पहले, लेकिन हमें देखने से भी पता चल जाएगा कि साइज़ बढ़ा है या नहीं है। जैसे चलिए देखते हैं, थोड़ा स्लो हो रहा है ये, जितने ओपन हो तो एक बात मैं फिर से कहना चाहूँगा, प्लीज़ सब्सक्राइब करना, शेयर करना और लाइक करना ना भूलें। देखिए स्क्रॉल से जूम करके देखेंगे हम, ये आ गया, तो मैं कुछ दोहराते ना हुए ये दोबारा आइसो लिख देता हूँ, आइसोलेटेड को यहाँ पे इंडियन, लोड को नीचे, क्रिएट जॉब, ये आ गया आइसोलेटेड, ये parameter change according to your problem, design yes, design हो गई इंडिविजुअल, सीट में चले जाते हैं ड्राइंग में। ओहो, यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे फुटिंग का क्योंकि लोड बढ़ चुका है, फुटिंग का साइज हर किसी का इतना बढ़ गया है कि वो आपस में ओवरलैप हो रहे हैं। तो हमें इससे देख के क्या पता चलता है कि यहाँ पे कौन सी फाउंडेशन हमें बनानी पड़ेगी, राफ्ट। अगर मान लीजिए केवल इन दोनों की ओवरलैप होती तो यहाँ पे इन दोनों की कंबाइंड बन जाती। तो इस तरह से पता चलता है कि हमें कंबाइंड बनानी है कि राफ्ट बनानी है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। फिर एक बार बता चुका हूँ मैं, इंग्लिश में सेम वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, ये हिंदी में वीडियो में, हर वीडियो मेरी दोनों लैंग्वेज में आएगी। Thank you very much.